हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ITI entrance exam जो हुआ था 2016 में उसका पार्ट 3 देखने वाला है। यानी कि इसके पहले जो है हम लोग पार्ट 1 और पार्ट 2 क्लियर कर चुके हैं। यानी कि जो भी पार्ट 1 और पार्ट 2 में मैथ के प्रश्न पूछ लिए गए थे उन सभी मैथ के प्रश्न को क्लियर कर चुके हैं वन बाई वन करके पूरे डिस्कशन के साथ। लेकिन ये जो पार्ट है इसमें हम लोग 20 से 30 तक लेके क्वेश्चन को देखेंगे कि 20 से 30 तक के बीच में जो मैथ के प्रश्न पूछे गए थे 2016 एंट्रेंस एग्जाम में वो कौन कौन से थे और उनके बनाने का तरीका क्या है, उनका कॉन्सेप्ट वगैरह क्या है, तो उसको हम लोग इस जो वीडियो है में देखने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। क्योंकि दोस्तों जब आप सब्सक्राइब करते हैं या हमारा जो सब्सक्राइबर जो है बढ़ता है और हम देखते हैं तो थोड़ा सा हमको मोटिवेशन मिलता है उसे कि और अच्छा कर गुजरने का। तो जब आप सब्सक्राइब करते हैं या लाइक करते हैं वीडियो को तो वो जो है हमको देख कर खुशी होती है, जिससे हम मोटिवेट होते हैं। और जब मोटिवेट होते हैं तो थोड़ा अच्छा करने का हमारे अंदर भी फीलिंग आता है। तो I hope आप हमारी बातों को समझ गए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का क्वेश्चन जो है किस प्रकार का है और कैसे उसको हम लोग को सॉल्व करना है। तो दोस्तों आज का सेशन यानी कि 20 से 30 तक को क्वेश्चन को करने से पहले आपसे एक हम बात बता देते हैं कि जब हम पार्ट 1 और पार्ट 2 जब बता रहे थे ना, तो उसमें से पार्ट 1 में से एक क्वेश्चन और पार्ट 2 में से एक क्वेश्चन, दोनों में से एक एक क्वेश्चन जो है हमारी गलती के से मतलब जल्दीबाजी में थोड़ा सा वो एक एक क्वेश्चन जो है छूट गए थे। तो पार्ट 1 का एक क्वेश्चन जो है और पार्ट 2 का जो है एक क्वेश्चन ये बाकी रह गया है, तो उसको हम पहले कर लेते हैं, उसके बाद जो है पार्ट 3 वाले यानी कि 20 से 30 तक के क्वेश्चन को करेंगे। ओके, तो पहले हम लोग पार्ट 1 का जो क्वेश्चन छूटा था, क्वेश्चन कौन सा छूटा था देख लेते हैं। तो पार्ट 1 में जो क्वेश्चन जो दोस्तों छूटा था वो आपका 8 नंबर क्वेश्चन छूटा था। 8 नंबर जो क्वेश्चन था पार्ट 1 का, उसमें वो वाला क्वेश्चन छूटा था वो जो है आपका एज प्रॉब्लम से था। और पार्ट 2 में जो छूटा था वो आपका 19 नंबर क्वेश्चन यानी कि सॉरी दोस्तों 19 नंबर नहीं 15 नंबर क्वेश्चन छूटा था। कितना? 15 नंबर छूटा था। तो पहले हम पार्ट 1 का 8 नंबर क्वेश्चन को कर लेते हैं कि क्या था और कैसे उसका सॉल्यूशन है। तो अब आप स्क्रीन पर क्वेश्चन को देख रहे होंगे। तो 8 नंबर क्वेश्चन जो है आपका बोल रहा है कि सुप्रिया आज अपनी माता से 25 वर्ष छोटी है, 10 वर्ष बाद या सॉरी दोस्तों 10 वर्ष पूर्व सुप्रिया अपनी माँ की आयु के 1/6 भाग के बराबर की आयु की थी। तो सुप्रिया की माता जो है, माता की वर्तमान आयु क्या है, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, ये आपका एज प्रॉब्लम से जो है क्वेश्चन को दिया गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग लिख लेते हैं कि आखिर जो है क्वेश्चन में देख क्या रखा हुआ है। तो चलिए लिखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपसे ये बोल रहा है कि सुप्रिया अपनी माता से 25 वर्ष छोटी है, यानी कि वर्तमान में जो है, वर्तमान में सुप्रिया को एस मान लेते हैं, उसकी माता को एम मान लेते हैं। M for mother, S for Supriya. Okay, तो माता जो है सुप्रिया की, यदि सुप्रिया x वर्ष की थी वर्तमान में, तो आपका इसका माता जो है कितना वर्ष की हो जाएगी, 25 वर्ष की। क्यों? क्योंकि आपको क्वेश्चन में ही बोला है कि जो है सुप्रिया है, सुप्रिया से माता उसकी जो है 25 वर्ष बड़ी है, या आपका ये भी कह सकते हैं कि माता जो है, माता से सुप्रिया जो है 25 वर्ष छोटी है। तो आपका माता उसका सुप्रिया की माता का आयु जो है x plus 25 हो गया, तो सुप्रिया की आयु क्या हो जाएगा, x plus 25 में से 25 माइनस कर देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, सिर्फ x आएगा। तो ये जो है आपका सुप्रिया की आयु हो गया और ये आपका उसकी माता का आयु हुआ। कब? ये वर्तमान की आयु हुआ। लेकिन आपको आगे चल के क्या दे रहा हुआ है, बोल रहा है क्या कि 10 वर्ष पूर्व, यानी कि आगे बोल रहा है कि 10 वर्ष पूर्व सुप्रिया अपनी माँ की आयु का 1/6 हो जाती है। तो 10 वर्ष पहले, तो 10 वर्ष पहले क्या बोल रहा है कि सुप्रिया जो है अपनी माँ की आयु का 1/6 हो जा रही है। तो मान लीजिए कि सुप्रिया की माँ यदि 6 साल की है, 6 साल की है, तो ये सुप्रिया क्या हो जाएगी, इस अपनी माँ की आयु का 1/6 है, तो 1/6 यानी कि 6 से 6 कैंसिल आउट होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ 1 बचेगा। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट 1 भी लिख सकते हैं। आप यहाँ पे 6 काहे माने, काहे से कि आपको दे रखा हुआ है क्या कि सुप्रिया जो है 10 वर्ष पहले अपनी माँ की आयु का 1/6 है, तो उसकी माँ की आयु ऐसा मानिए कि हम उसका 1/6 करें तो कैंसिल आउट हो जाए, क्योंकि थोड़ा सा हम लोगों को चीज़ें को क्लियर करने में थोड़ा आसानी हो जाता है, इसलिए हम लोगों को क्या करते हैं उसको उसी के अकॉर्डिंग ऐसा मानते हैं कि जो है सारा कैंसिल आउट हो जाता है। तो यदि आप माँ को की आयु 6 वर्ष मानिएगा तो इस सुप्रिया की आयु क्या हो जाएगा, इस माँ की आयु का 1/6, तो ये 6 6 कैंसिल, आपका बचेगा क्या, सिर्फ 1 बचेगा। तो यहाँ पे सुप्रिया की आयु क्या हो गया, 1 हो गया। ओके, अब देखिए ये आपका रेशियो में आ गया। ओके, इसको आप रेशियो मान लीजिए, यानी कि 6 और 1 के रेशियो में है, क्योंकि आपको कंफर्म नहीं मालूम है कि कितना है सुप्रिया की आयु और उसके मदर की आयु कितना है, तो नहीं मालूम है, इसलिए इसको भी आप रेशियो में ही रखिए। अब देखिए ये वर्तमान की आयु है, ये 10 वर्ष पहले की आयु है, तो ये 10 वर्ष पहले की है और ये वर्तमान की आयु होता है, तो इसको जो है इसके बराबर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यदि इस वर्तमान की आयु में से 10 वर्ष माइनस कीजिएगा तो इसके बराबर हो जाएगा कि नहीं। तो इसमें से 10 वर्ष माइनस कर रहे हैं तो इसकी माँ की आयु में से भी तो 10 वर्ष माइनस करना पड़ेगा। तो x plus 25 minus आप 10 कीजिएगा तो क्या लिख सकते हैं, डायरेक्ट 15 लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि 25 में से 10 घटेगा तो आपका 15 हो जाएगा। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट क्या लिख लीजिए, 15 लिख लीजिए। ओके, और बराबर में 1/6 हो जाएगा। क्यों हो जाएगा 1/6 भाई, क्योंकि ये जो है 10 वर्ष पहले का है और ये भी अब 10 वर्ष पहले का आयु हो गया, ये भी 10 वर्ष पहले की आयु, ये भी 10 वर्ष पहले की आयु, दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए, दोनों एक दूसरे के बराबर हो गए। जब दोनों एक दूसरे के बराबर हो गए तो आपका जब रेशियो रहता है तो रेशियो में हम लोग क्या करते हैं, बराबर के इस तरह भी रेशियो और बराबर के उस तरह भी रेशियो रहता है, तो हम दूर में दूर से गुना कर लेते हैं और नज़दीक में नज़दीक से गुना। तो दूर में दूर से गुना यानी कि x minus 10 में 6 से गुना कीजिएगा तो 6x हो जाएगा, माइनस में 10 6 का 60, इक्वल टू का सिंबल, इक्वल टू का सिंबल, और नज़दीक में नज़दीक से गुना करते हैं। जब हम रेशियो ऐसे पढ़ाए हैं, एज प्रॉब्लम पढ़ाए हैं तो रेशियो वाला इस तरह का क्वेश्चन बनाए हैं, और जब रेशियो भी पढ़ाए हैं उसमें भी इस तरह का काफ़ी क्वेश्चन किए हैं। तो I hope आपको ये सारे चीज़ें जो है क्लियर होनी चाहिए। तो x plus 15 में 1 से गुना कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, x plus 15 ही होगा। अब देखिए ये 6x है, हाई x है, इधर इसको लेकर आ जाइए तो ये 6x और ये x इधर आएगा तो आपका माइनस x हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका प्लस है। अब देखिए ये 15 है पहले से, हाई माइनस में है, इधर इधर चल जाएगा तो प्लस में हो जाएगा 60। अब देखिए यहाँ पे आप देखिएगा नीचे दिख रहा है ना, जी हाँ, यहाँ पे देखिएगा तो 6x minus x equal to आपका 5x हो जाएगा, और 5x equal to कितना हो जाएगा, 15 और 60 कितना हो जाता है, 75, तो 75 हो गया। अब यहाँ से यदि आप x का मान निकालिएगा तो यहाँ से यदि आप x का मान निकालिए तो क्या हो जाएगा, x यदि सिर्फ लीजिएगा तो ये गुना में है 5 इधर आएगा तो भाग में, तो 75 बटा आपका 5 हो जाएगा। ये कैंसिल आउट हो जाएगा कितना बार में, 15 बार में, इसलिए आपका x बराबर कितना आ गया, आपका 15 आ गया। लेकिन आपसे क्वेश्चन में पूछ क्या रखा हुआ है, आपसे पूछ ये रहा है कि सुप्रिया की माता की वर्तमान आयु क्या है। तो सुप्रिया की माता की जो है वर्तमान आयु क्या है, x plus 25 है, ये वर्तमान का ना आयु है माने हैं आप, तो x plus 25। तो यदि वर्तमान आयु वो भी किसका निकाले, सुप्रिया की माँ की वर्तमान आयु माँ की, ओके डायरेक्ट माँ लिख देते हैं, माँ की, तो क्या है आपका x plus 25 है, आप माने हैं वर्तमान में x plus 25, तो x की जगह पर आपका क्या लिखेंगे 15 और प्लस में 25 है तो 25 इक्वल टू में कितना हो जाएगा आपका 15 25 कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा, और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो ये एज प्रॉब्लम का क्वेश्चन था, काफ़ी सिंपल था, कुछ भी नहीं करना था। इसका ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए में ही इस प्रश्न का आंसर दे रखा हुआ है 40, इसलिए option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी। आपको वर्तमान में दे रखा हुआ था, बोल रहा था क्या कि जो सुप्रिया की माँ है उससे सुप्रिया से 25 वर्ष बड़ी है, तो आप सुप्रिया को मान लीजिए x, तो उसकी माँ हो जाएगी x plus 25। और उसके बाद बोल रहा है कि 10 वर्ष पहले, तो 10 वर्ष पहले जो है सुप्रिया जो है वो अपनी माँ की आयु का 1/6 है। तो माँ की आयु ऐसा मानिए कि 1/6 का तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो 6 मानिएगा तो 6 6 कैंसिल आउट, बचेगा क्या 1। तो उसी तरह हम 6 माने तो यहाँ पे 1 क्या हो जाएगा, सुप्रिया हो जाएगी।
अब यहाँ से आप ये भी देख सकते हैं जी कि ये जो 6, ये जो है 1 वर्ष, ये जो है 1 के अनुपात में है, ये 6 के अनुपात में है। क्यों? क्योंकि ये जो है इससे 6 गुना बड़ा है। ये बोल रहा है कि मदर जो है इसका 1/6 है, इसका 1/6 है, तो यहाँ से ये भी तो जो है इसका अपनी माँ की आयु का 1/6 हो जाएगा, और ये जो है 6 गुना इसकी माँ की आयु अपने पुत्र सुप्रिया की आयु की का हो जाएगा। तो I hope आप यहाँ पे समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आपको जो है मिस्टेक नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आपसे पूछ रहा था कि सुप्रिया जो है अपनी माँ की आयु का 1/6, तो आप अपनी उसकी माँ की आयु ऐसा मानिए कि जो है कैंसिल आउट करे तो 1 आ जाए, तो ये 1 यहाँ पे 6 मानिएगा तो 1/6 कीजिएगा तो 6 6 6 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इस तरह यहाँ पे 1 हो गया। अब देखिए यहाँ पे अब कीजिएगा तो ये जो है 10 वर्ष पहले का है आयु और ये वर्तमान का आयु है, दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको भी 10 वर्ष पहले का करेंगे तो दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। अब इस तरह जो है कैलकुलेशन करेंगे तो एक्स का मान 15 आएगा, और जब एक्स का मान 15 आ जाएगा तो आप मदर की आयु वो भी वर्तमान का निकाल सकते हैं, x plus 25 equal to 15 plus 20 equal to 40। तो I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और जो है पार्ट 2 का जो क्वेश्चन छूटा था 15 नंबर, उस 15 नंबर क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। तो दोस्तों पार्ट 2 का 15 नंबर जो क्वेश्चन छूटा था उसको हम लोग देखें तो आप स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आसानी पूर्वक। बोल रहा है क्या कि समीकरण 4x root under 4x minus 9 plus root under 4x plus 9 equal to 5 but plus root 7 है में x का मान आपको फाइंड आउट करना है। आपको दे रखा हुआ है क्या, रूट अंडर 4x minus 9 दे रखा हुआ है, उसके बाद प्लस में एक बार क्या दे रखा हुआ है 4x minus नहीं, यहाँ पे प्लस दे रखा हुआ है, और उसके बाद क्या दे रखा है इक्वल टू में आपको दे रखा हुआ है 5 plus root under 7, 5 plus root under 7। तो यहाँ पे आपको x का मान ज्ञात करना है, x equal to what. तो आपको ऑप्शन दे रखा हुआ है क्या, एक 5 7 9 और 4, इस तरह के अंक को ऑप्शन के रूप में दे रखा हुआ है। तो आप देखिएगा तो ये जो है 5 है, ये है आपका √7 है। तो आप यहाँ पे x का मान ऐसा रखिए कि ये इसके बराबर में आप जाए। तो यदि आप ऑप्शन नंबर 1 को देखिएगा तो ऑप्शन नंबर 1 में 5 दे रखा हुआ है, तो यदि 5 यहाँ पे रखिएगा तो 5 पंचौका 20 हो जाएगा, माइनस में 9 तो 11 हो जाएगा, तो रूट अंडर 11 यहीं पे आ जा रहा है। इसमें कहीं ये रूट अंडर 11 दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो आगे बढ़िए, ऑप्शन नंबर 2 देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर 2 में 7 दे रखा हुआ है, तो 7 चौक 28, यहाँ पे x का मान 7 रखिएगा तो 7 चौक 28, 28 में से 9 घटाइएगा तो 19 आएगा, तो रूट अंडर 19 आ रहा है। इसका वर्गमूल वगैरह कुछ भी नहीं निकलेगा। रूट अंडर 19 है तो रूट अंडर 19 इधर आ रहा है, नहीं आ रहा है। चलिए भाई आगे बढ़िए, 3 नंबर ऑप्शन देख लेते हैं। 3 नंबर ऑप्शन में 9 दे रखा हुआ है, तो 9 चौका 36, 36 में से 9 घट जाएगा तो रूट अंडर 27 आएगा। ये आपका रूट अंडर 27 आया, ये 27 का वर्गमूल कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे इधर बराबर में देखेंगे रूट अंडर 27 का दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, आगे बढ़ेंगे। चलिए लास्ट नंबर ऑप्शन देख लेते हैं, और लास्ट नंबर तो ऑप्शन जो है अब बच गया तो वही आंसर होगा, लेकिन देख लेते हैं। और लास्ट नंबर ऑप्शन जो है 4 है, तो 4 चौका 16, 16 में से 9 घटेगा तो 16 में से 9 घटेगा तो कितना हो जाएगा, 7 बचेगा। तो आपका यहाँ पे रूट अंडर 7 आ रहा है, तो यहाँ पे रूट अंडर 7 आ रहा है। आप इधर देखिएगा RHS में, तो RHS में भी रूट अंडर 7 यहाँ पे रखा हुआ है, दे रखा हुआ है। तो जब RHS में भी रूट अंडर 7 दे रखा हुआ है, इधर भी रूट अंडर 7 आ रहा है, तो ये जो है सेटिस्फाई कर रहा है। थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे, अब इधर इसको भी देख लेंगे कि ये क्या कर रहा है। तो यहाँ पे 4 रखेंगे तो 4 चौका 16, 16 9 25, रूट अंडर 25 आ रहा है, तो 25 का वर्गमूल होता है और क्या होता है आपका 5 होता है, तो 5 और प्लस का सिंबल है, प्लस का सिंबल, तो ये जो है आपका इसके बराबर आ गया कि नहीं, रूट अंडर 7 के बराबर आ गया। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे रूट अंडर 7 पहले है, इसमें लास्ट में है, तो यहाँ पे आप 5 में रूट अंडर 7 जोड़िए, 7 में रूट अंडर 7 में रूट अंडर 7 में 5 जोड़िए, बात एक ही हुआ। क्या हुआ, बात एक ही हुआ। यदि आप यहाँ पे लिखिएगा 2 प्लस 3 इक्वल टू 5 हो रहा है, तो यहाँ पे आप 3 प्लस 2 लिखिएगा तो 5 के छोड़कर 6 या 7 थोड़ी होगा। यहाँ पे आप पहले 3 जोड़िए, बाद में 2 जोड़िए, बात एक ही हो रहा है। तो यहाँ पे भी वही बात है। ये वाला जो है आपका ऑप्शन नंबर 4 नंबर ऑप्शन जो है 4 जो है इसको, इस समीकरण को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए बाई ऑप्शन ही इस तरह के क्वेश्चन को करेंगे, क्योंकि इस तरह जो है काफ़ी लंबा नहीं जाएगा। और यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, 4 जो है इसका सही उत्तर होगा। तो I hope आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये भी काफ़ी सिंपल था। यदि आप इस तरह भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये पूरा का स्क्वायर कीजिए, इधर पूरा का स्क्वायर कीजिए तो थोड़ा सा लंबा जाएगा, वो उस तरह से जो प्रोसेस है लेंदी हो जाएगा, यानी कि आपको ज़्यादा समय लगेगा, ज़्यादा समय लगेगा। लेकिन ये जो है काफ़ी सिंपल है, बाई ऑप्शन चलेंगे तो काफ़ी जल्दी और काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। ओके, तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और हाँ दोस्तों, ये जो है पार्ट 1 और पार्ट 2 का जो छूटा हुआ क्वेश्चन था, ये हमारा गलती समझिए और गलती को थोड़ा सा माफ़ करने का प्रयास कीजिएगा। ओके, और आज इसके बाद अगली बार से गलती वगैरह नहीं होगा इस तरह का। इसके बाद हम जो बनाएंगे वीडियो वगैरह उसको अच्छी तरह से देख के बनाएंगे। एक्चुअली हुआ था क्या था कि हम जब बना रहे थे उसी के बीच में लाइट वगैरह कट गया था, तो अब लाइट वगैरह कट गया था तो आपको अब हमको याद ही नहीं हुआ कि आखिर हम कहाँ से क्वेश्चन छोड़े थे, इसी कारण जो है क्वेश्चन छूट गया होगा। तो ये थोड़ा सा मिस्टेक है, इसके आज मतलब आगे जो है इस तरह का नहीं होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं। तो चलिए अब पार्ट 3 की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं पार्ट 3 में जो है किस तरह के क्वेश्चन है। तो पार्ट 3 में जो है 21 नंबर क्वेश्चन को हम लोग को देखना था। इसके पहले दो क्वेश्चन जो छूटा हुआ था उसको हम लोग देख लिए। अब जो है 21 नंबर क्वेश्चन जो है क्या बोल रहा है कि एक व्यंजक है x के पावर 3 प्लस 2x² उसके बाद माइनस में 11x plus 12 के गुणनखंड है। इसका जो है गुणनखंड ज्ञात करना है, अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है। ओके, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस में बनेगा लेकिन जो है कॉन्सेप्ट इसका सही है। ओके, चलिए क्वेश्चन को लिख लेते हैं पहले। तो क्वेश्चन है आपका x cube plus 2x² minus में 11x minus में 12। अब इसका जो है गुणनखंड ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? गुणनखंड ज्ञात करना है।
चलिए गुणनखंड ज्ञात करना है, तो गुणनखंड जो है आप इसको कैसे ज्ञात कीजिएगा ये आपको देखना है। तो आप एक काम कीजिए कि इस तरह का गुणनखंड ज्ञात करना है तो यदि आप ऑप्शन देखिएगा तो ऑप्शन में जो स्टार्टिंग में दे रखा हुआ है पहला x plus 1 रखा हुआ है, और उसके बाद ऑप्शन नंबर बी में देखिएगा तो x minus 1 रखा हुआ है, सी में देखिएगा तो x plus 1 दे रखा हुआ है और डी में दे रखा हुआ है x minus 1। यानी कि पहला गुणनखंड जो है आपको एक को लेकर ही चला है। तो आप क्या कीजिए कि x equal to -1 को लेकर चलिए। क्या कीजिए, -1 को लेकर चलिए। X equal to -1 को हम लोग लेके चलते हैं और x के जगह पर -1 को रख कर देखते हैं कि ये पूरा का वैल्यू जो है 0 आ रहा है कि नहीं। तो यदि आप -1 यहाँ पे रखिएगा तो -1 का क्यूब प्लस में 2x square, तो 2 इंटू -1 का होल स्क्वायर माइनस में 11 इंटू में -1, x की जगह -1 हो गया और माइनस में 12 है तो 12। अब देखिए यहाँ पे -1 का क्यूब है तो यहाँ पे -1 हो जाएगा प्लस, और ये -1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा तो इसलिए +2 और माइनस में आपका माइनस इंटू में माइनस प्लस हो जाएगा 11 हो जाएगा और माइनस में 12 है तो 12। अब यहाँ पे आप आगे बढ़िएगा तो आप देखिए कि प्लस वाले को एक साथ जोड़िए तो +2 और +11 कितना हो जाएगा, +13 हो जाएगा, तो 13 -1 और -12 कितना हो जाएगा, -13 हो जाएगा। अब देखिएगा तो यहाँ पे आपका 0 आ रहा है, तो जब 0 आ रहा है तो ये आपका -1 जो है x का मान ये आपका इसको सेटिस्फाई कर रहा है, अन्यथा यदि 0 नहीं आता तो सेटिस्फाई नहीं करता। ओके, तो यदि 0 आ रहा है तो सेटिस्फाई कर रहा है, तो आपका एक गुणनखंड क्या हो जाएगा, x minus 1 जो है बराबर में है इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, x plus में 1 हो जाएगा, ये इधर माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, और ये बराबर में 0। तो यहाँ पे आप इसको डायरेक्ट ये भी लिख सकते हैं कि x plus 1 जो है एक गुणनखंड बन गया। अब जो है दो को ऑप्शन देखिएगा तो दो को ऑप्शन में x minus 1 और x minus 1 यानी कि b और d option में शुरुआत हो रहा है x minus 1 से, तो वो दोनों ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएगा। अब इसको जो है ऑप्शन के हिसाब से ही लेकर चलना पड़ेगा क्योंकि ज़्यादा लेंदी ना हो, हम आसानी पूर्वक से कॉन्सेप्ट को समझते हुए जल्दी बना सके। ओके, तो चलिए एक होता है x plus 1 हो गया, तो x plus 1 वाला कौन कौन ऑप्शन में है, एक ए में है और एक सी नंबर ऑप्शन में है। तो चलिए अब इसको आगे करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिएगा, इसको पहले मिटा लेते हैं। तो ये आपका x plus 1 वाला तो सेटिस्फाई कर गया। अब जो है ये एक जो है आपका यहाँ पे x plus 1 हो गया इसका गुणनखंड। तो x plus 1 जब गुणनखंड हो गया तो ये जो है x plus 1 आपको इस पूरे को क्या करेगा, डिवाइड कर सकेगा। तो डिवाइड कर सकेगा यानी कि इसमें से है पूरा में से एगो x plus 1 निकल गया। क्या हो गया, x plus 1 निकल गया, तो बचा क्या, उसको आपको ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना होगा, उस पूरे वाले में x plus 1 से भाग करना पड़ेगा। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे।
यदि आप मान लीजिए है पूरा जो गुणनखंड है इसमें से आप x plus 1 को निकाल लिए तो बचा क्या, जो बचा ये उसका जो है गुणनखंड होगा, यानी कि इसमें से पूरा में से x plus 1 निकल गया तो जो बचा वो इसका गुणनखंड हो गया, तो बचा कौन क्या, तो यदि आप x plus 1 से है सब में भाग कर दीजिएगा तो जो आएगा वो बचा वाला आएगा। तो आप भाग कर लीजिए, तो भाग कीजिएगा तो x plus 1 में किससे कीजिएगा, तो x square से कीजिएगा। I hope आपको ये वाला भाग आ रहा होगा। तो x square से कीजिएगा तो यहाँ पे x cube हो जाएगा, उसके बाद 1 x square हो जाएगा तो x square हो गया। ओके, यहाँ पे घटेगा तो माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल आउट, यहाँ पे माइनस 2x तो कितना हो जाएगा x square हो जाएगा, और माइनस में 11 है तो माइनस में 11x। Okay, अब यहाँ माइनस में 12 है तो माइनस 12। ओके, सबको उतार लीजिए। अब x plus 1 में कितना से गुना करेंगे तो x से गुना करेंगे, कितना से गुना करेंगे, x से गुना करेंगे, तो x से गुना करेंगे तो x square और यहाँ पे प्लस में x। Okay, अब यहाँ से आपका माइनस माइनस ये कैंसिल, कितना हो जाएगा ये माइनस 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 12x हो जाएगा और माइनस में 12। अब यहाँ पे कितना से गुना करना होगा, 12 से गुना करना होगा, वो भी किससे, माइनस 12 से। तो माइनस 12 से गुना करेंगे तो माइनस 12x minus 12 into 1 कितना हो जाएगा माइनस 12, और ये आपका सम प्लस और ये प्लस ये पूरा कैंसिल आउट होगा, 0 आएगा। तो यहाँ पे जो आया भागफल वही जो है बचा हुआ आया। तो बचा हुआ क्या आया, x square plus x minus 12। तो आपका एगो तो है x plus 1 तो हो ही गया था, अब जो बचा है वही ना यहाँ पे लिखेंगे। तो बचा क्या है आपका x square plus x minus 12। Okay, x square plus x minus 12 बचा है तो इसको हम लोग लिख दिए। अब यहाँ पे आप आसानी से समझ गए होंगे। तो आपको यहाँ पे भी आंसर नहीं दे रखा हुआ है, तो यहाँ पे x plus 1, अब इसको तोड़ कर बोल रहा है कि इसको भी तो तोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये भी तो गुणनखंड ही के रूप में है, तो इसको भी आपको तोड़कर छोटा छोटा भाग में बांटना पड़ेगा। तो यदि ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन में ए और बी दोनों में जो है 3 4 दे रखा हुआ है। तो आप यहाँ पे देखिएगा, तो अब क्या कीजिए, यहाँ पे ऐसा मान रखिए कि पूरा का मान 0 आए। तो यदि आप x का मान यहाँ पे 3 रखते हैं तो तितरी का 9 और प्लस में 3 कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो 12 और माइनस 12 0 हो जा रहा है। तो आपका एक तो मान जो है सेटिस्फाई कर रहा है x plus x equal to 3, और एक और ऐसा मान रखिए कि वो भी जो है सेटिस्फाई करे 3 को छोड़कर। तो आप ऑप्शन में देख रहे होंगे कि 4 दे रखा हुआ है, ए में भी दे रखा हुआ है और सी में भी दे रखा हुआ है। तो आप माइनस रखेंगे कि प्लस रखेंगे, ये तो आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। तो यदि आप x plus 4 रखते हैं तो 4 चौका 16 और 16 और 4 कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा, और 20 में से 12 घट जाएगा, तो इस तरह नहीं हो रहा है। यदि आप माइनस 4 रखेंगे तो माइनस 4 रखेंगे तो 4 चौका 16 हो जाएगा और उसके बाद माइनस में 4 हो जाएगा, उसके बाद माइनस 12, तो यहाँ पे 16 में 4 घट जाएगा तो आपका कितना हो जाएगा 12 और माइनस 12 कितना हो जाएगा आपका 0 हो जाएगा। तो ये जो है आपका सेटिस्फाई कर रहा है, तो एक तो सेटिस्फाई कर रहा है x equal to 3, तो यहाँ से आपका एक बन जा रहा है आपका x plus 3, और यहाँ से आपका क्या हो जा रहा है x equal to minus 4 satisfy कर रहा है, तो यहाँ से आपका क्या हो जा रहा है एगो x plus जो है यहाँ पे माइनस हो जाएगा क्योंकि ये +3 है, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा तो -3, और यहाँ पे प्लस -4 है इधर आएगा तो +4 हो जाएगा। तो ये भी आपका एक गुणनखंड के रूप में आ गया। तो इस तरह जो है हम आसानी पूर्वक कितना भी बड़ा जो गुणनखंड है उसको ज्ञात कर सकते हैं। तो आपका x plus x minus 3 और एक हो गया x plus 4। और ऑप्शन देख लेते हैं कि इस नंबर ऑप्शन नंबर सी में जो है ये पूरा दे रखा हुआ है, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना था पूरा भूल जाइए क्या हम लोग किए, ठीक है। फिर से एक बार रिमाइंड करते हैं। आपको गुणनखंड दे रखा हुआ था, तो गुणनखंड दे रखा हुआ था तो आप ऑप्शन में देखेंगे तो सिर्फ आपको x plus 1, x minus 1, x minus 1, x plus 1 पहला गुणनखंड दे रखा हुआ है। तो आप क्या कीजिए, -1 को मान के चलिए कि -1 जो है ये पूरा को वैल्यू को जीरो कर दे रहा है कि नहीं। तो -1 पूरा वैल्यू को जीरो कर दे रहा था, हमने पहले ही बताया था करके, तो जीरो कर रहा था तो -1 सेटिस्फाई कर दिया, तो x equal to आपका कितना हो जाएगा -1, तो ये -1 इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो x plus 1 एक गुणनखंड हो गया। अब दूसरा गुणनखंड कैसे ढूंढेंगे, यदि आपका एगो एक गुणनखंड x plus 1 निकल गया तो आपका बचा हुआ गुणनखंड क्या है, आपका x square plus x minus 12 है। कैसे निकालें, इस पूरे वाले में से x plus 1 से भाग कर दिए, जो भागफल आया वो बचा हुआ आया, तो बचा हुआ जब निकल गया तो बचा हुआ का यदि गुणनखंड निकालिएगा तो अरे बाबा हम बचा हुआ गुणनखंड कैसे निकालें, चलिए उस सबको भुला जाइए, नहीं निकालने आता है। आप ऑप्शन के हिसाब से मान रखिए, 3 रखिए, 4 रखिए, 5 रखिए, जिस तरह ऑप्शन दे रखा हुआ है उस तरह यहाँ पे x का मान रख रख के देखिए, जो सेटिस्फाई कर दे रहा है उसको x के बराबर में लिखकर उसको क्लियर कर दीजिए। तो यहाँ पे x equal to आपका 3 सेटिस्फाई कर रहा था, इक्वल टू में 3 इधर आएगा तो माइनस में, तो x minus 3 एगो हो गया। x equal to आपका -4 सेटिस्फाई कर रहा था इसको, तो -4 इधर आएगा तो प्लस में, तो x plus 4 हो गया। इस तरह x plus 1, x minus 3, x plus 4, ये तीनों जो है इसके इस गुणनखंड इसका जो है इस जो है बहुलक बोलिए चाहे कुछ भी समीकरण बोलिए, इसका अभाज्य गुणनखंड निकल गया। ओके, तो I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और 22 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो दोस्तों 22 नंबर क्वेश्चन यदि देखा जाए तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको दे रखा हुआ है क्या कि यदि जो है a plus 1 by a equal to 3 हो तो a square plus 1 by a square equal to क्या होगा। तो इस तरह का क्वेश्चन जो है हमने अलजेब्रा मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक जो था इस तरह करके एक वीडियो बनाए थे, जिसमें चार क्वेश्चन शायद 4-5 क्वेश्चन जो है इस तरह का क्वेश्चन किए थे और इसका जो बनाने का ट्रिक है, आसानी से बनाने का ट्रिक जो है उसको भी बताए थे। तो चलिए आसानी और जो है लॉन्ग उन दोनों को यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। तो आपको दे रखा हुआ है क्या कि a plus 1 by a equal to आपको दे रखा हुआ है 3। आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है a square plus 1 by a square. चूंकि ये बहुत सिंपल है तो हम लोग इसमें ट्रिक को का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसका मान ज्ञात करना है। ओके, ट्रिक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बहुत सिंपल है। तो आप क्या कीजिए, हमने बताया था कि इन दोनों का होल स्क्वायर कर दीजिए, तो a plus 1 by a का होल स्क्वायर ए का होल स्क्वायर कर दीजिए, और इधर आपका RHS में भी जो 3 है उसका भी स्क्वायर कर दीजिए, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिए। अब दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो मान में चेंजिंग थोड़ी आएगा, दोनों इक्वल टू हो जाएगा, क्योंकि दोनों के बराबर ए बराबर के इस साइड भी और बराबर के उस साइड भी, दोनों तरफ हम स्क्वायर कर रहे हैं। ओके, तो दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में आ गया, तो a square plus b square, उसके बी स्क्वायर होता है और प्लस में 2ab, तो यहाँ पे बी की जगह पर क्या है 1/a है, तो 1/a का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका या आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि ए 1/a का होल स्क्वायर, थोड़ा सा आसान होने के लिए, आसानी से समझने के लिए हमने इस तरह बता दिया। ओके, अब उसके बाद 2ab होता है तो 2 इंटू ए इंटू में 1/a, बी की जगह पर 1/a है इसलिए 1/a लिख दिए। अब यहाँ पे इक्वल टू में आपका 3 का 9 हो जाएगा, तो 9 हो गया। अब यहाँ पे आप लोग को तो यहाँ इतना करने का ज़रूरत ही नहीं है यदि आप हमारे उस वीडियो को देखे हैं तो, लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझने के लिए कुछ नए विद्यार्थी होंगे जो नहीं देखे होंगे उस वीडियो को, उनके लिए भी यहाँ पे हम बता देते हैं। तो यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस में आपका 1/a square हो जाएगा, क्यों? क्योंकि एक का स्क्वायर एक ही रहेगा और ए का स्क्वायर आपका ए स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद आपका 2 इंटू में है ए ए कैंसिल आउट हो जाएगा तो सिर्फ 2 बचेगा और बराबर में आपका 9 है तो 9। और आपको फाइंड आउट क्या करना है, a square plus 1 by a square, तो 1/a square हो गया और ये प्लस में 2 इधर है, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस में 2 हो गया। अब इसको माइनस में कर देंगे तो 9 माइनस माइनस 2 हो जाएगा, घट जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका 7 हो जाएगा। और यही जो है a square plus 1 by a square का सही उत्तर होगा। ऑप्शन को देख लेते हैं तो ऑप्शन नंबर डी में इसका आंसर दे रखा हुआ है 7, इसलिए option number D is correct answer for this question हो जाएगा। काफी सिंपल था, कुछ भी नहीं करना था, आपको दे रखा हुआ था 1 a plus 1 by a equal to 3, आपको फाइंड आउट करने के लिए बोला था a square plus 1 by a square. यदि क्यूब बोलता तो यदि हम दोनों तरफ क्यूब करते, स्क्वायर बोल रहा है इसलिए हम दोनों तरफ स्क्वायर कर रहे हैं। तो यदि आप इस तरह के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाइए मैथ वाला सेशन में, और मैथ वाला सेशन में देखिएगा कि अलजेब्रा बेस्ड ट्रिक लिखा होगा, थंबनेल पे ही लिखा होगा अलजेब्रा बेस्ड ट्रिक, उसको या आप क्लिक करके देख लीजिएगा। इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन करवाए हैं, उसमें इसका ट्रिक भी बताए हैं कैसे होगा। ओके, तो यहाँ पे आपका हो गया, आपका दोनों तरफ स्क्वायर किए तो इस तरह आप a square plus 1 by a square का मान क्या कितना निकालिए, 7 निकालिए, और यही 7 जो है सही उत्तर हो गया। ट्रिक यहाँ पे नहीं बताएंगे, ट्रिक देखना है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उस वीडियो को भी देखिए। ओके, क्योंकि ऐसे भी जो है आपको देखना वो वीडियो काफ़ी ज़रूरत है कि क्योंकि अलजेब्रा का जो चैप्टर है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के व्यू से, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के व्यू से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन 23 नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपको √2 दे रखा हुआ है प्लस में √2 प्लस 2 cos 4 theta ये आपको दे रखा हुआ है और इसी का मान जो है आपको फाइंड आउट करना है। चलिए पहले जो लिखा दे रखा हुआ है उसका जो है यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं। तो ये आपको दे क्या रखा हुआ है, एक यहाँ पे ऐसे करके, ये आपका ट्रिगोनोमेट्री का क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए 2 प्लस √2 उसके बाद प्लस में 2 cos 4 theta. अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आप यहाँ पे देखिए कि ये 2 plus root under 2 plus 2 cos 4 theta दे रखा हुआ है। आप इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाइए, इसी का मान ज्ञात करना है तो इसी को हम लोग आगे बढ़ाना पड़ेगा, और कुछ इसमें दे रखा हुआ है नहीं कि आप दूसरे से भी आपको कंपेयर करके निकाल लीजिएगा इसका मान। 2 और प्लस में 2 है तो 2 रखिए। अब यहाँ पे आप देखिएगा तो cos 4 theta दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है, cos 4 theta दे रखा हुआ है। अब ये जो है आपका किसके बराबर होता है cos 4 theta, 2 cos square 2 theta minus 2 के बराबर होता है। और जो है हम टाइप 2 बताए थे तो इस तरह का जो है हम सूत्र भी बताए थे उसमें टाइप 2 में, यदि आप सही तरह से देखे होंगे तो इसको नोट किए होंगे। ओके, तो ये आपका cos 4 theta का सूत्र होता है, इसको आप याद ही कर जाइएगा। ओके, चलिए अब ये तो हुआ इतना। ओके, अब देखिए, सॉरी यहाँ पे क्या होता है 1 होता है, क्या होता है सॉरी दोस्तों यहाँ पे 1 होता है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे 1 होता है। ओके, आगे इसको बढ़ाते हैं तो आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका 2 है तो 2, आप प्लस में आपका रूट अंडर है तो रूट अंडर, और उसके बाद 2 आप प्लस में 2 है तो 2, और उसके बाद ये 2 से 2 से गुना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 4, 2 दूना 4 कॉस स्क्वायर 2 थीटा, और यहाँ पे आपका कितना हो गया माइनस में 2 एकम 2, कितना हो गया 2 हो गया। ओके, अब देखिए अब यहाँ पे आगे इसको बढ़ाइएगा आ जाए तो इसको आगे बढ़ाने के बाद क्या आएगा आपका, यहाँ पे 2 है तो 2 रूट के अंडर 2 है तो 2, उसके बाद आपका रूट अंडर, और यहाँ पे आप देखिएगा तो 2 और ये यहाँ पे माइनस में 2, क्या हो गया 2 माइनस 2 कैंसिल हो गया तो ये 0 हो गया। अब बचा क्या 4 cos square 2 theta. तो इस 4 cos square 2 theta को हम क्या लिख सकते हैं, 2 into 2 cos square 2 theta लिख सकते हैं। तो आप इसको इस पूरे को इतना लिख सकते हैं। ओके, अब देखिए अब यहाँ पे आगे बढ़ाइएगा तो इसको आगे बढ़ाइएगा तो यहाँ पे आपका देख रहे होंगे 2 है तो 2, आप प्लस में 2 दूना 4, अब इस 4 को का स्क्वायर रूट क्या होता है 2 होता है तो 2, और एक कॉस स्क्वायर 2 थीटा का मान क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर है तो यहाँ पे निकलेगा तो कॉस सिर्फ हो जाएगा और 2 थीटा हो गया, यहाँ पे आपका कॉस 2 थीटा हो गया। ओके, अब यहाँ पे इसको देखिएगा तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, थोड़ा सा इधर हम लोग इसको बढ़ जाते हैं तो आपका या में रूट अंडर, रूट के अंडर आपका 2 है तो 2, आपका प्लस में आपका क्या है 2 cos 2 theta है, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, आप इस पूरे को क्या लिख सकते हैं, इसको 2 इंटू 2 कॉस स्क्वायर है, कॉस है तो 2 कॉस हो जाएगा, कॉस स्क्वायर हो जाएगा, क्यों क्योंकि 2 थीटा है तो 2 कॉस स्क्वायर theta minus 2 लिख सकते हैं। कितना, इस पूरे के लिए है 2 तो पहले ही से है, 2 पहले ही से है तो पहले ही से हो गया, और ये आपका cos 2 theta का मान क्या हो गया, 2 cos square theta minus 2। और ये आपका एक फॉर्मूला होता है, इसको भी आपको याद रखना होगा। जिस तरह यहाँ पे आपको इसको याद रखना था उसी तरह इसको भी यहाँ पे याद रखना पड़ेगा, क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस तरह का जो है क्वेश्चन बनाते हैं तो इस तरह के फॉर्मूले का काफ़ी यूज होता है। तो यहाँ पे 2 था तो 2 लिख दिए, और ये cos 2 theta के लिए हम क्या लिख दिए, 2 cos square theta minus 2 लिख दिए। अब इतना काहे लिख रहे हैं, आगे चल के आपको मालूम चलेगा। अब यहाँ पे देखिए 2 प्लस लिख दिए, अब यहाँ पे क्या लिख देंगे, 2 into 2 cos square 2 theta minus 1, तो 2 into 2 cos square theta minus 2। Okay, इस पूरा को इस वैल्यू इसके जगह पर इस पूरा को लिख दिए। अब यहाँ पे देखेंगे तो माइनस में 2 है, प्लस में 2 है, कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या आपका सिर्फ 2 दूना 4, 2 दूना 4, और वो भी कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, और 2 और 2 प्लस में माइनस में कैंसिल आउट हो गया। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। और 4 तो क्या हो जाएगा आपका 2 बाहर निकल जाएगा, और यहाँ पे स्क्वायर है तो कॉस बाहर निकल जाएगा, तो कॉस थीटा, यानी कि 2 4 का स्क्वायर, 4 का वर्गमूल 2 हो गया, और कॉस स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है बाहर निकलेगा तो सिर्फ आपका कॉस थीटा बचेगा। ओके, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो गया, 2 कॉस थीटा हो गया। क्या हो गया आपका, 2 कॉस थीटा हो गया। ऑप्शन को देख लेते हैं कि ऑप्शन कितना में दे रखा हुआ है। तो ऑप्शन को यदि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे दोस्तों, तो ऑप्शन जो है आपका option number 2 cos theta C में दे रखा हुआ है। किसमें दे रखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा हुआ है, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या समझे, आप यहाँ पे आपको अनुमान ये लग रहा होगा कि यहाँ पे +2 -2 क्यों कर रहे हैं, तो -2 इसीलिए क्यों, क्योंकि ये जब तक नहीं कैंसिल आउट होगा तब तक जो है हम इसको रूट के बाहर नहीं ला सकते हैं, और जब तक ये कैंसिल नहीं आउट नहीं होगा आपका आंसर नहीं आएगा। तो इसके लिए हम इस फार्मूला का यूज किया और इस तरह लिख कर आपका जो आंसर आया 2 cos theta आया, और यही जो है सही उत्तर होगा। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी जो है डिफिकल्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि थोड़ा सा इसमें यहाँ पे आपका सूत्र का यूज होता है, यूज हो रहा है, और यहाँ पे एक बार सूत्र का यूज हो रहा है, तो इसलिए तो जो है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के पीछे। इसमें माइंड वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है, थोड़ा सा जो है आपको आगे के प्रोसेस को देख देख कर आगे चलना पड़ता है। ओके, तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं 24 नंबर क्वेश्चन जो है आपका क्या बोल रहा है। तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात किया जाए तो अगला प्रश्न 24 नंबर आप क्वेश्चन स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपका बोल क्या रहा है कि यदि sine theta equal to x square minus y square बटा x square plus y square हो तो कॉस थीटा का मान जो है आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। चलिए पहले जो लिख दे रखा हुआ है उसको लिख लेते हैं। तो आपका साइन थीटा इक्वल टू आपको दे रखा हुआ है x square minus y square और बट्टा में आपका x square plus y square. आपको फाइंड आउट करने के लिए क्या बोल रहा है, कॉस थीटा का मान जो है आपको ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो साइन थीटा का मान दे रखा हुआ है, यानी कि यदि आप साइन थीटा का सूत्र पूछिएगा कि साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, तो आपका साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब और बाटा में कर्ण होता है। तो आपको यहाँ पे लंब बटा कर्ण, यानी कि लंब दे रखा हुआ है इतना और कर्ण दे रखा हुआ है इतना। और यदि कॉस थीटा का सूत्र की बात करें तो कॉस थीटा का सूत्र क्या होता है, आपका आधार बटा कर्ण होता है। क्या होता है, आधार बटा कर्ण। तो यहाँ पे तो आपका कर्ण यहाँ पे इतना मालूम हो गया है, तो आप इसके बाटा में कर्ण की जगह पर एक्स स्क्वायर, सॉरी यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर यहाँ पे लिख सकते हैं, x square plus y square लिख सकते हैं। लेकिन आधार आपको नहीं दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है, लंब दे रखा हुआ है। तो यहाँ पे आधार के जगह पर आप क्या लिखिएगा, वही आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, आपको आधार ज्ञात करना पड़ेगा। तो आपको पाइथागोरस प्रमेय से आपको याद होगा कि आपका आधार कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या आपका क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है। तो यदि आपको आधार का स्क्वायर ज्ञात करना होगा तो ये लंब स्क्वायर इधर माइनस हो जाएगा, यानी कि कर्ण स्क्वायर और माइनस में लंब स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे आपका स्क्वायर है इधर आएगा तो रूट चढ़ जाएगा, और ये जो है आपका आधार इस तरह निकल जाएगा। तो आप इसी तरह इसको भी निकाल लेते हैं हम लोग। तो क्या करेंगे, यहाँ पे आपका कर्ण दे रखा हुआ है इतना, तो कर्ण के जगह पर लिख देते हैं, यहाँ पे दिख रहा हो ना, जी हाँ, एक्स स्क्वायर रूट अंडर कर्ण के जगह पर x square plus y square है तो एक्स स्क्वायर और प्लस में वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर हो गया, और माइनस में लंब का स्क्वायर, तो लंब कितना है एक्स स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर माइनस में वाई का होल स्क्वायर हो गया। ओके, ये पूरा का होल स्क्वायर है इसलिए पूरा का होल स्क्वायर हो गया। यहाँ पे आपका आधार फाइंड आउट करना है, आधार हो गया। ओके, अब देखिए इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाइएगा तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जा रहा है और यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो रहा है। तो उसी तरह हम इसको भी कर लेंगे तो एक्स स्क्वायर पहले से है, अब ए का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक्स का पावर 4 हो जाएगा, और उसके बाद प्लस में वाई का स्क्वायर यानी कि वाई का पावर 4 होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसका स्क्वायर ऑलरेडी है, फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे वाई का पावर 4 हो जाएगा, और उसके बाद प्लस में 2xy होता है तो 2, और एक ए बी होता है तो ए की जगह पर एक्स है तो एक्स स्क्वायर, और बी की जगह पर वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर। ओके, और ये माइनस का सिंबल है, माइनस का सिंबल इसको ब्रैकेट में रख लेते हैं। अब देखिए इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो रहा है, तो यहाँ पे x square a square b plus b square minus में 2xy होता है, 2ab होता है। तो उसी तरह यहाँ पे भी हम लोग आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे ए स्क्वायर की जगह पर एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर और उसका भी स्क्वायर करेंगे तो एक्स का पावर 4, और यहाँ पे प्लस में वाई स्क्वायर तो वाई बी का स्क्वायर तो बी की जगह पर वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो 4 हो जाएगा। ओके, और माइनस में 2xy तो 2 एक्स के जगह पर एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर बी की जगह पर वाई स्क्वायर है तो यहाँ पे वाई स्क्वायर हो गया। ओके, चलिए इस तरह जो है हम लोग इसको कर लिए। ओके, नीचे दिख रहा है ना जी, एक स्टेप और बढ़ सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे यदि एक स्टेप और बढ़ेंगे तो आपका x का पावर 4 है, यहाँ पे y का पावर 4 है, प्लस में 2x square और वाई स्क्वायर है, और इधर माइनस में होगा तो यहाँ पे माइनस इंटू प्लस इसका क्या हो जाएगा, आपका x के पावर 4 माइनस हो जाएगा, और माइनस इंटू Minus into plus equal to ये भी माइनस वाई के पावर 4 हो जाएगा, ये माइनस इंटू प्लस के क्या हो जाएगा आपका प्लस में 2x square y square हो गया। ओके, अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस में है, ये माइनस में एक्स का पावर 4 है, सॉरी पावर 4 है, और यहाँ पे भी पावर प्लस माइनस में है, तो ये दोनों कैंसिल। यहाँ पे y के पावर 4 और यहाँ पे y के पावर 4 प्लस माइनस है इसलिए कैंसिल। अब यहाँ पे प्लस में 2xy 2x square यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे प्लस में 2x square y square है, तो दोनों को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ से आप यदि दोनों को ऐड कीजिएगा तो आपका आधार इक्वल टू कितना आ जाएगा, रूट अंडर है तो रूट का अंडर क्या हो जाएगा आपका 2x square y square और 2x square y square कितना हो जाएगा 4x square y square. और यदि इसको हम बाहर निकालें तो 4 का वर्गमूल आपका क्या होता है 2 होता है, और 2 गो एक्स के जगह पर एक गो एक्स लिखेंगे बाहर और 2 गो वाई के जगह पर एक गो वाई लिखेंगे, तो 2xy जो है आपका आधार हो गया। और यहीं पे हम कॉस थीटा में आधार के जगह पर 2xy लिख देंगे तो ये जो है आपका सही उत्तर होगा और यही जो है आपको आंसर के रूप में पिक करना होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो है बी में ये दे रखा हुआ है, इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना था आपको, साइन थीटा इक्वल टू आपको दे रखा हुआ था तो लंब और कर्ण आपको मालूम चल गया, और यहाँ पे कॉस थीटा पूछ रहा था तो आपको आधार और बटा कर्ण आपको मालूम है कि होता है इसका सूत्र, तो कर्ण यहाँ से आपको निकाल सकते हैं, लेकिन आधार यहाँ पे नहीं दे रखा हुआ है इसमें, तो आपको आधार या यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय से के द्वारा निकालना पड़ेगा, और पाइथागोरस प्रमेय से यहाँ पे आधार निकाले 2xy और उसी को यहाँ पे पुट कर दिए तो आपको जो है आपका सही उत्तर हो गया। तो इस तरह जो है ये क्वेश्चन बनेगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ओके, तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात किया जाए तो 25 नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इसको हम लोग बाई ऑप्शन बनाने का प्रयास करेंगे। ओके, बोल रहा है क्या कि कुमार जो है एक व्यक्ति है, कुमार एक वस्तु को 21 रुपये में बेचता है जिससे उसको उतने प्रतिशत की हानि होती है जितने की उसने वस्तु क्रय की थी। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बाई ऑप्शन बनाने का प्रयास करेंगे। इस तरह जो है आपका लॉन्ग प्रोसेस लेंथी प्रोसेस नहीं होगा, बाई ऑप्शन हम लोगों का जल्दी बन जाएगा। तो यदि आप ऑप्शन नंबर ए देख रहे होंगे तो ए नंबर ऑप्शन में आपका बोल रहा है कि 21 रुपया और दे रखा हुआ है तथा में 100 रुपया, 100 रुपया। तो इन दोनों को लेकर चलेंगे तो आप यदि 21 रुपया में आपको क्या निकालना है क्रय मूल्य, यदि आप 21 रुपये में खरीदे हैं और आपको क्वेश्चन में बोल रहा है कि 21 रुपये में बेच रहा है, तो यदि आप 21 रुपये में खरीदे हैं और 21 रुपये में बेच रहे हैं तो यहाँ पे आपको हानि कितना हो रहा है, आपको हानि जीरो हो रहा है। क्यों? क्योंकि 21 रुपये में खरीदे और 21 रुपये में ही बेच दिए तो आपका हानि जीरो हो रहा है। लेकिन आपको बोल रहा है कि हानि उतना ही होना चाहिए जितना क्रय, तो क्रय यानी कि यहाँ पे हानि उतना ही होना आना चाहिए जितना कि क्रय। तो ये 0 और गुने 100 आप बटा में 100 करेंगे तो आपका 0% हानि आएगा, 0% हानि आएगा। और ये जो है आपका क्रय के बराबर है नहीं है, तो ये ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं किया, तो यहाँ पे ये एक नंबर ऑप्शन कैंसिल आउट। इसी तरह ऑप्शन नंबर बी देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी जो है 36 तथा 27। तो यदि आप 36 लेकर चलिएगा तो 36 को यदि लेकर चलिएगा 36 और आपका दे रखा हुआ है 27। ओके, तो 36 को लेकर चलिएगा, आप 36 रुपये में खरीद रहे हैं और आप बेच रहे कितना में रहे हैं, 21 रुपये में। कितना में बेच रहे हैं, 21 रुपये में। तो आपको हाँ लाभ कितना हुआ यहाँ पे, तो लाभ हो रहा है ना, सॉरी नहीं हानि हो रहा है, कितना हो रहा है यहाँ पे, तो आपका हानि हो रहा है ना। तो 36 रुपये में आप खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं 21 रुपये में, तो यहाँ पे आपको हानि हो रहा है, कितना हो रहा है, 9 और 6 15, यानी कि 21 इसमें से माइनस कर दीजिए तो कितना हानि हो रहा है, 5 5 और 1, यानी 15 हानि हो रहा है। और इसका परसेंट निकालिएगा तो हानि गुने 100 बटा क्रय मूल्य, कितना में खरीदे हैं, 36 रुपये में। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो पंक्ति आई यहाँ पे 3 5 15 और यहाँ पे 3 1 12 3 36, इस तरह काटिएगा तो 3 चौका 12 और यहाँ पे कितना हो गया आपका 25 चौका 100। तो यहाँ पे तो दशमलव में आएगा, यहाँ पे 25 में 5 से गुना कीजिएगा तो 125/3। तो ये जो है आपका परसेंट में आ रहा है और ये परसेंट जो है आपका क्या इस 36 के बराबर है, नहीं है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। यानी कि आपको बोल क्या रहा है कि जितना में क्रय किए हैं और यदि बेच रहे हैं तो आपको जो हानि हो रहा है वो हानि परसेंट जितना आ रहा है वो इस क्रय के बराबर है। यानी कि यहाँ पे 36 रुपये में आप खरीदे हैं तो हानि परसेंट भी यहाँ पे 36 आना चाहिए। ओके, तो इस तरह यहाँ पे भी नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर बी भी जो है गलत हो गया। ओके, चलिए ऑप्शन नंबर सी को देख लेते हैं। तो सी नंबर 28 बोल रहा है, यदि आप 28 रुपये में खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं 21 रुपये में तो आपका जो हानि हुआ कितना हुआ, 7 हुआ। तो हानि परसेंट निकालिएगा तो 7 गुना 100 बटा क्रय मूल्य, तो क्रय कितना हुआ था 28, तो 100 चौक 28, 4 में तो 25 चौका 100, यानी कि 25% आ रहा है। क्या यह 25% इस 28 के बराबर है? नहीं है। तो यहाँ पे option number C is wrong हो गया, ये भी ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो गया। तो चलिए लास्ट ऑप्शन को देख लेते हैं, और ये तो है वही करेगा लास्ट, जब 3 गुना ही हुआ तो आपका लास्ट नंबर ऑप्शन ही होगा। तो आपका लास्ट नंबर ऑप्शन क्या है, 30 और 70। तो 30 को लेकर चलिएगा तो यदि आप 30 रुपये में खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं 21 रुपये में तो आपको हानि कितना हुआ, 9 रुपये का। तो 9 गुने 100 और बटा में क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कितना होता है 30, तो 30 है तो क्रय मूल्य तो 30 लिख दिए। अब यहाँ पे आप काटिएगा तो यहाँ पे डबल 1 0 से 1 0 कैंसिल, 3 का 9, आपका कितना आया हानि 10 तिहाई 30 आया, तो यहाँ पे 30% आ गया। और ये क्या 30% इस 30 के बराबर है, तो इस 30 के बराबर है, तो इसलिए यहाँ पे ये जो है ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। यहाँ पे आपसे यही बोल रहा था कि जो आप क्रय कर रहे हैं वो क्रय जो है आपका हानि के बराबर होना चाहिए, हानि परसेंट के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी ही इसको सेटिस्फाई किया, हानि के बराबर, हानि परसेंट के बराबर आ गया आपका क्रय मूल्य, इसलिए यहाँ पे option number D is correct answer for this question हो गया। इसी तरह आप 70 को भी लेकर चलिएगा तो 70 जो है 70 और 21 रुपये में बेच रहे हैं तो आपका हानि कितना हुआ 49 रुपया, 49 गुने 100 और बटा क्रय मूल्य, क्रय कितना कितना था आपका 70 रुपये, तो 70 यहाँ पे 0 से 0 कैंसिल, यहाँ पे 70 से 49, 7 में 10 से गुना कीजिएगा तो 70 आ गया, 70%, और ये हानि आपका इस क्रय के बराबर है, इसलिए ये भी सेटिस्फाई कर दिया, तो इसलिए option number D is correct answer for this question हो जाएगा।
I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। इस तरह के क्वेश्चन को जो है आप बाई ऑप्शन ही बनाइएगा, काफ़ी सिंपल से और काफ़ी जल्दी बना सकते हैं। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो यदि अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न जो है हाइट एंड डिस्टेंस से है और ये क्वेश्चन हमारा कराया हुआ क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सिंपल भी है। थोड़ा सा आपको माइंड का जरूरत है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा यहाँ पे माइंड पे प्रेशर डालना होगा, समझना होगा। ओके, चलिए क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि नदी के 15 मीटर ऊंचे पुल से किसी नाव का अवनमन कोण 30 डिग्री है। यदि नाव 6 किलोमीटर पर आवर की गति से चल रही है तब नाव का नदी के पुल के ठीक नीचे पहुंचने में लगा समय होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसका आकृति बनाते हैं। तो आपका आकृति कैसे बनेगा, ये मान लीजिए पुल की सबसे ऊपरी बिंदु है। ओके, अब ये आपका ये जो है आपका नदी है, क्या है ये आपका नदी है और यही नदी से ये पुल इतना ऊंचा है, कितना है ये इतना ऊंचा है। और इसका अवनमन कोण जो है, ये अवनमन कोण, एक नाव जो है इसमें एक नाव जो है इस तरह तैर रही है। किस तरह तैर रही है, इस तरह एक नाव तैर रही है और ये नाव जो है इसमें व्यक्ति है कुछ भी है, ये नाव तैर रही है। और ये जो है ये नाव के द्वारा इस पुल का जो है अवनमन कोण जो है दे रखा हुआ है, कितना दे रखा हुआ है, ये नाव से अवनमन कोण यहाँ पे दे रखा हुआ है 30 डिग्री। कितना दे रखा हुआ है, 30 डिग्री। ओके, अवनमन कोण। और हम जब पढ़ा रहे थे हाइट एंड डिस्टेंस तो उसमें बताए थे कि ये जब 30 डिग्री होगा तो आप इसको भी यहाँ से ऐसे मिला लीजिए। कैसे मिला लीजिए, ये आपका पानी है लेकिन इसको आप ऐसे क्षैतिज रूप में मिला लीजिए और ये जब 30 डिग्री तो ये भी आपका 30 डिग्री हो जाएगा। कैसे होगा, एकांतर कोण से होगा। क्या कैसे, एकांतर कोण से। जब भी जेड आकृति का कोई भी बने फिगर तो उसमें ये वाला कोण इस कोण के बराबर होता है, तो ये भी आपका 30 डिग्री हो गया। और आगे आपको क्या क्या दे रखा हुआ है कि 15 मीटर जो है नदी के 15 मीटर ऊंचे पुल, यानी कि ये जो पुल की ऊंचाई है, ये पुल की जो ऊंचाई है यहाँ पे आपका 15 मीटर दे रखा हुआ है। कितना दे रखा हुआ है, 15 मीटर दे रखा हुआ है। ओके, यहाँ पे 5 है, चलिए 15 मीटर दे रखा हुआ है। और यहाँ पे नाव जो है, इस नाव का चाल जो है आपको दे रखा हुआ है, कितना दे रखा हुआ है, 6 kilometre per hour, 6 kilometre per hour दे रखा हुआ है। तो आपको बोल रहा है क्या कि ये नाव जो है यहाँ से यहाँ तक जाने में जो है समय लगाएगी, क्या समय ही नहीं पूछ रहा है, जाने में कितना समय लगाएगी वही आपको फाइंड आउट करना है। टाइम का मान यहाँ पे ज्ञात करना है। तो यदि आपका यहाँ से आप टाइम निकालिएगा तो चाल दे रखा हुआ है, तो यहाँ पे समय यदि आप ज्ञात कीजिएगा तो समय बराबर आपका क्या होगा, चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, तो समय बराबर दूरी बटा चाल हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दूरी बटा चाल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आपको चाल तो दे रखा हुआ है लेकिन दूरी नहीं ज्ञात है। आपको समय ज्ञात करना है लेकिन यहाँ पे दूरी नहीं ज्ञात है। तो आप यहाँ से यहाँ तक की पहले दूरी ज्ञात कर लीजिए। क्या कीजिए, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ज्ञात कर लीजिए। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी ज्ञात करेंगे तो ये आपका लंब हो गया और ये आधार हो गया, ये कर्ण हो गया। तो इसका और इसका जरूरत है। तो यहाँ पर लंब बटा आधार किस में होता है, टाइन में होता है। तो टाइन 30 डिग्री को लेकर चलेंगे तो टाइन 30 डिग्री बराबर आपका लंब बटा आधार। तो लंब का मान क्या दे रखा हुआ है आपका 15 मीटर दे रखा हुआ है तो 15, और आधार का मान क्या दे रखा हुआ है, कुछ भी नहीं दे रखा हुआ है, तो आप x मान लीजिए, तो यहाँ पे आधार x हो गया। इक्वल टू में आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे tan 30 degree का मान 1/√3 होता है, क्या होता है 1/√3 होता है, तो आपका 1/√3 इक्वल टू 15/x हो गया। ओके, 15/x हो गया। अब ये जो है x इधर तिरछा तिरछी गुना हो जाएगा तो x इधर हो जाएगा, तो x equal to आपका कितना हो जाएगा, ये 15 में तो √3 से गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका 15/√3 हो जाएगा। क्या हो जाएगा 15/√3 आपका ये मीटर में हो गया। ओके, आपको दूरी ज्ञात हो गया, ये 15/√3 जो है मीटर हो गया दूरी। अब आपको समय ज्ञात करना है तो समय बराबर आपका दूरी बटा चाल था, क्या होता समय बराबर आपका दूरी बटा चाल था, तो दूरी कितना हो गया 15/√3, और वो भी क्या है मीटर में है, और बटा में चाल, आपका चाल दे रखा हुआ है 6 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये आपका मीटर में दे रखा हुआ है, तो जब मीटर में दे रखा हुआ है तो आपको चाल भी मीटर पर सेकेंड में जो है लिखना होगा, अन्यथा आपका आंसर गलत आएगा, आंसर नहीं निकल पाएगा। ओके, तो यहाँ पे आपका जब ये मीटर में दे रखा हुआ है तो इसको भी आप मीटर में चेंज कीजिएगा, तो जब इसको मीटर में चेंज कीजिएगा तो किससे गुना कीजिएगा 5/18 से गुना कीजिएगा, किससे गुना कीजिएगा 5/18 से, तो 6 से कैंसिल हो जाएगा कितने बार में 6 3 18, 3 बार में, ये 3 भाग में है, इधर जाएगा तो ऊपर में पलट जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा गुना हो जाएगा, तो 15 में 3 से गुना कर देंगे तो 45 हो जाएगा, 45/√3, और बटा में आपका क्या हो गया ये 5 है तो 5, ये 5 से 45 कितना बार में कैंसिल हो जाएगा 9 बार में, 9/√3 जो है यहाँ पे आपका सेकेंड आया, समय क्या आया समय 9/√3 आया। और देख लेते हैं कि ये दे रखा हुआ है कि नहीं, तो जी हाँ दोस्तों यहाँ पे आपका यहाँ पे 9/√3 नहीं दे रखा हुआ है, लेकिन आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे ए नंबर ऑप्शन में 15.59 दे रखा हुआ है। क्यों दे रखा हुआ है, क्योंकि यदि आप 9 में यहाँ पे √3 का मान क्या रख दीजिएगा 1.73 अप्रोक्स में होता है, तो इसको रख दीजिएगा तो आपका जो आएगा वो कितना आएगा 15.59 सेकेंड आएगा, और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। इसी तरह देखिए ना 17 9 53 100, तो 153, 153 आ रहा है, 17 9 सिर्फ 17 से गुना कीजिएगा 9 में तो 17 9 53 100, यानी कि 15 के बाद जो आ रहा है तो 15 के बाद आ रहा है, तो ऑप्शन में सिर्फ 15 के बाद एक ही गो है ऑप्शन नंबर ए, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए 15.59 सेकेंड जो है सही उत्तर होगा। Option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, काफ़ी सिंपल था और काफ़ी महत्वपूर्ण भी था, क्योंकि ये जो है इस तरह के आजकल के इंट्रेंस एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो रहा है। और हमारा जो है हाई टेंशन रेजिस्टेंस का जो चैप्टर था, जो पार्ट था, वीडियो बनाए थे, उसमें इस तरह का क्वेश्चन काफ़ी बार करवाए हैं। तो I hope आप यदि उसको देखे होंगे तो ये क्वेश्चन जो है आपको काफ़ी सिंपल में और काफ़ी जल्दी समझ में आ गया होगा। और यहाँ तक कि आप अगर अच्छी तरह से देखे होंगे उस वीडियो को तो इसको बना भी दे चुके होंगे। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न जो है क्या है। तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये जो क्वेश्चन है एज प्रॉब्लम से है, यानी कि एज रिलेटेड जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं उससे ये क्वेश्चन बिलोंग्स करता है। तो उसको हम लोग देख लेते हैं क्या बोल रहा है। बोल रहा है क्या कि पिता और उनके पुत्र की आयु का योगफल जो है 65 वर्ष है। एक पिता है और एक पुत्र है, दोनों का योगफल जो है आयु का सॉरी आयु का वो कितना है 65 वर्ष है। उसके बाद आगे बोला है क्या कि उनकी आयु के अंतर का 2 गुना 50 वर्ष है, तो पिता की आयु ज्ञात करें। पिता की आयु ज्ञात करने के बोल रहा है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं करना है आपको। पिता की आयु ज्ञात करने के लिए बोल रहा था, पिता की आयु मान लीजिए क्या x मान लीजिए, कितना मान लीजिए, पिता की आयु आपका x वर्ष हो गया, और उसके पुत्र की आयु जो है आप मान लीजिए y, क्या मान लीजिए y। और यदि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिएगा तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका x plus Y यानी कि पिता की आयु और पुत्र की आयु दोनों का योगफल जो है दे रखा हुआ है 65। और उसके बाद अगेन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिएगा तो अगले स्टेप में दे रखा हुआ है क्या कि दोनों पिता की और पुत्र की आयु का अंतर जो है, तो I hope कि आपको समझ में यहाँ पे आ रहा होगा कि पिता बड़ा होगा पुत्र से। ओके, तो इसलिए आप यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं कीजिएगा, आयु का अंतर लिखेगा तो x minus Y लिखेगा, न कि y minus x। y minus x क्यों नहीं लिखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि पिता की आयु x वर्ष है और पुत्र की आयु y वर्ष है। तो ये जो है हमेशा ये रियलिटी है कि जो है पिता ही अपने पुत्र से बड़ा होगा। ओके, तो यहाँ पे बड़ा वाला को पहले लिखेंगे और छोटा वाला को बाद में लिखेंगे, क्योंकि बड़ा वाला में से छोटा घटेगा तभी ना जो है माइनस होगा, नहीं तो ये तो माइनस में आ जाएगा। इसलिए यहाँ पे पहले x लिखेंगे, पिता की आयु पहले लिखेंगे और उसके बाद बेटा की आयु लिखेंगे, पुत्र की आयु लिखेंगे। ओके, और ये इसका यानी दोनों के अंतर जो है, इन दोनों के अंतर का 2 गुना जो है ये 50 वर्ष के बराबर है। इन दोनों के अंतर का 2 गुना 50 वर्ष के बराबर है। तो यहाँ से आप यदि निकालिएगा तो x minus y equal to क्या हो जाएगा, ये गुना में था इधर आएगा तो भाग में, तो आपका क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा तो 25 हो गया। अब देखिए आपको x plus Y ज्ञात है, x minus Y ज्ञात के लिए है, तो यहाँ पे इसको 1 नंबर इक्वेशन मान लीजिए, 2 नंबर इक्वेशन मान लीजिए, इक्वेशन 1 और प्लस में 2 करने पर, इक्वेशन 2 करने पर तो आपका क्या हो जाएगा x plus y plus equal to 65 है 65, यहाँ पे x minus y equal to 25 है तो 25, दोनों को जोड़िएगा तो ये आपका y y cancel, आपका 2x यहाँ पे हो गया, 2x equal to नीचे दिख रहा है ना, जी हाँ, 2x equal to आपका कितना हो गया 5 5 10 और यहाँ पे 6 2 8 1 9, 90 आ गया। 2x equal to आपका 90 आ गया। तो यहाँ से आप यदि x बराबर निकालिएगा तो x बराबर यहाँ पे 2 गुना में इधर आएगा तो भाग में, तो 90 अब बटा में 2 हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया। तो इसलिए x equal to आपका कितना हो जाएगा, x equal to आपका 90 बाई 2 इक्वल टू कितना हो जाएगा 45, यहाँ पे 90 में 2 से भाग हो जाएगा तो 45 हो जाएगा। और यही x क्या है, आप पिता की आयु माने हैं, तो पिता की आयु जो है आपका कितना हो गया 45 वर्ष हो गया। तो यहाँ से आपका 45 वर्ष जो है आपका सही उत्तर होना चाहिए। देख लेते हैं ऑप्शन, तो ऑप्शन जो है आपका, आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे 45 जो है ऑप्शन नंबर ए में ही दे रखा हुआ है, इसलिए option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो ये भी जो क्वेश्चन है काफ़ी सिंपल था, एज से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो यदि आप हमारे एज के जो है पार्ट है, एज आयु संबंधित जो क्वेश्चन हमने करवाया था उसका वीडियो हमारे प्ले लिस्ट में है या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी होगा, जाकर आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। ओके, उसमें जो है एज प्रॉब्लम से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को हम लोग किए हैं, उसका जो भी कन्फ्यूजन वगैरह क्रिएट होता है उन सभी कन्फ्यूजन को क्लियर कर चुके हैं। तो उसको आप जरूर जाके देखिएगा, क्योंकि आपका उससे जो है एज से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि एज से रिलेटेड 2 या 3 क्वेश्चन हमेशा पूछ लिए जाते हैं ITI entrance exam में। इसलिए ये जो है आपका चैप्टर एज प्रॉब्लम ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है आपके एंट्रेंस एग्जाम के व्यू से। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न जो है क्या है। तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात की जाए तो अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपका 28 नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी सिंपल है। ये आपका मेंसुरेशन जो क्षेत्रमिति चैप्टर होता है उससे रिलेटेड है। ओके, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। पहले बोल रहा है कि एक ठोस धातु के गोले जिसकी त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है को पिघलाकर 1 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एम ठोस गोले बनाए जाते हैं तो एम का मान ज्ञात करें। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और काफ़ी सिंपल भी है। ओके, चलिए देख लेते हैं। तो आपका जो है आपका एक गोला दे रखा हुआ है, ठोस गोले का जो है त्रिज्या एक दे रखा हुआ है 8 सेंटीमीटर। तो आपका यानी कि यहाँ पे आपका बड़ा वाला जो गोला है, बड़ा वाला गोला, उसका यदि हम लोग आयतन निकालें तो बड़ा वाला गोला का आयतन और छोटा वाला गोला के आयतन में, छोटे वाले गोले के आयतन में आप कितना से m से गुना कर दीजिएगा। क्यों? क्योंकि आपका ये छोटा वाला गोला जो है, गोला की संख्या वो आपका m दे रखा हुआ है, तो छोटा वाला गोला की संख्या में m से गुना कर दीजिएगा तो आपका बड़ा वाला गोला का आयतन आ गया। अब आपसे आपके माइंड में ये क्वेश्चन क्रिएट हो रहा होगा कि आखिर हम आयतन को लेकर क्यों चले। हम आयतन को लेकर इसीलिए चले कि मान लीजिए ये बड़ा वाला गोला है, तो इसी बड़ा वाला गोला से आपको छोटा छोटा गोला में अनेकों गोला यानी कि एम गोला बनाना है। एम मतलब एम संख्या में आपको गोला बनाना है। तो ये तो छोटा छोटा गोला हुआ, तो ये छोटा छोटा गोला कहाँ से आया? इसी में से ना आया, इसी में से ना आया जी, इसी के अंदर जो मटेरियल है उसी से आया। और जो मटेरियल का यदि बात आता है तो मटेरियल मतलब आयतन, मटेरियल मतलब आयतन, यानी कि वो कितना है वो आपका आयतन से रिलेटेड होता है। इसलिए हम लोग आयतन को लेकर चले। तो गोला, बड़ा वाला गोला का आयतन क्या हो जाएगा, इस छोटे वाले गोलन के एगो छोटे वाला गोला का आयतन में यदि जितनी गोला है, यानी कि जितना गोला मतलब कितना है आपका क्वेश्चन में दे रखा हुआ है एम गोला है, तो एम गोला से गुना कर दीजिएगा तो वो कितने का बराबर होगा, ये बड़ा वाला गोला का आयतन होगा। अब ई बी गोला का आयतन, ए बी गोला का आयतन दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए, तो आप इसको फॉर्मूला के बेस से यहाँ पे लिख सकते हैं। अब देखिए, तो अब यहाँ पे हम आगे इसके बढ़े तो गोला का आयतन, बड़ा वाला गोला का आयतन क्या होता है आपका 4 पाई आर की होता है। तो बड़ा वाला गोला के आयतन के लिए हम लोग बड़ा आर मान के चलेंगे, तो 4 पाई आर क्यू, तो 12 त्रिज्या मान लेते हैं, आर क्यू हो गया। ओके, इस ब्रैकेट को हटा लेते हैं।
ओके, अब चलिए छोटा वाला में चलते हैं। तो छोटा वाला में गोले का आयतन में क्या हो जाएगा, 4 पाई तो रहबे करेगा और आर क्यूब यानी कि छोटा वाला त्रिज्या। अब मान लीजिए ये बड़ा वाला गोला हो गया और ये छोटा छोटा गोला है, तो इसका त्रिज्या जो है इसके त्रिज्या के बराबर थोड़ी होगा। तो ये आपका बड़ा वाला आर हो गया और ये आपका छोटा वाला आर हो गया, इनका त्रिज्या छोटा आर, इसका त्रिज्या बराबर, तो यहाँ पे छोटा आर का क्यूब हो गया और इंटू में एम है तो एम हो गया। ओके, अब यहाँ पे आप देखिएगा तो 4 पाई 4 पाई दोनों तरफ के कैंसिल और आउट हो जाएंगे। कितना क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब यहाँ से आप देखिएगा तो आपको क्वेश्चन में आपका बड़ा वाला गोला का जो त्रिज्या है वो आपको दे रखा हुआ है। कितना दे रखा हुआ है, बड़ा वाला गोला का त्रिज्या 8 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है और छोटा वाला त्रिज्या भी दे रखा हुआ है 1 सेंटीमीटर। तो आर के जगह पर हम लोग क्या लिख देंगे, 8 का होल क्यूब, यानी कि आर के जगह पर 8 रख दीजिए। अब यहाँ पे आपका आर के जगह पर क्या होगा, 1, और क्यूब है आर का तो यहाँ पे भी क्यूब हो जाएगा और एम है तो एम, और इसी एम का आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो ये 8 का स्क्वायर यानी कि 8 गुने 8 गुने 8 हो जाएगा। अब बटा में ये 1 का क्यूब यानी कि 1 ही आएगा, 1 में कितना भी बार 1 से गुना कीजिएगा तो 1 ही आएगा, तो बटा में इधर आएगा, इधर गुना में इधर आएगा तो बटा में, तो एम से भाग कीजिए तो उतना ही आएगा। तो m बराबर आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, इसलिए m बराबर 8 8 64 और 64 में आप यदि 8 से गुना कीजिएगा, सॉरी यहाँ पे 64 में 8 से गुना कीजिएगा तो 8 चौका 32, 6 8 48, 3 कितना हो जाएगा 51, यानी कि 512 आ जाएगा। एम का मान कितना आ गया 512, यानी कि बड़ा वाला गोला को 512 गोले छोटे गोले में क्या किया गया है, आपका बांटा गया है। 1 सेंटीमीटर यदि त्रिज्या को लेकर किया गया है तो आपका एम का मान 512 आया है और यही जो है सही उत्तर होगा। ऑप्शन देख लेते हैं तो ऑप्शन नंबर सी में जो है 512 दे रखा हुआ है, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया है एक बार और देख लेते हैं। चलिए गोले का आयतन लेकर चले, क्यों? क्योंकि आपको बोल रहा है क्या बड़ा वाला गोला को एम छोटे छोटे गोले में बांटा गया है। बड़ा वाला गोला का जो है त्रिज्या दे रखा हुआ है 8 सेंटीमीटर, छोटा वाला गोला का त्रिज्या दे रखा हुआ है 1 सेंटीमीटर। तो कुछ भी नहीं है, आप आयतन को लेकर चलिए क्योंकि आयतन में ही न बांटेगा, मटेरियल आयतन में ही आता है, इसलिए बड़ा वाला गोला का आयतन 4 पाई are cube मान लिए और छोटा वाला गोला का आयतन आपका 4 पाई are cube मान लिए, छोटा आर मान लिए। ओके, अब जो है एम से गुना यहाँ पे इसलिए किए क्योंकि ये तो बड़ा वाला गोला है, यदि यहाँ पे एम से गुना नहीं करेंगे तो एक वही छोटा गोला का आएगा, तो ये छोटा गोला है बड़ा गोला के बराबर थोड़ी होगा, नहीं होगा। लेकिन एम यानी कि इस पूरे गोले के संख्या में गुना कर देंगे तो ये पूरे गोले के संख्या में और गुना करने के बाद ये जो है इसके बराबर आ जाएगा, तो इसलिए हम एम से गुना कर दिए, तो एम का ही मान फाइंड आउट करना था। उसके बाद देख रहे हैं कि 4 पाई 4 पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे 8 का क्यू और बटा में 1 का क्यू, तो 1 का क्यू 1 ही रहेगा और 8 8 64, 8 64 में 8 से गुना करेंगे 512 आएगा और यही 512 जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो चलिए आज ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न जो है क्या है।
तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात किया जाए तो अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको फिगर एक दे रखा हुआ है, आपको फिगर ये वाला दे रखा हुआ है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये ऐसे फिगर बनाया हुआ है और ये जो है आपका यहाँ से ये केंद्र है, वो केंद्र है, ओके। और यहाँ से इसको ऐसे मिला दिया है और इसको ऐसे मिला दिया है, ओके। और ये जो है आपका ए हो गया है और ये आपका बी हो गया है और ये आपका सी हो गया है और ये जो है आपका एंगल दे रखा हुआ है वाई और ये जो है आपका एक्स दे रखा हुआ है, ओके। और आपसे फाइंड आउट करने के लिए क्या बोल रहा है, x plus y find out करने के लिए बोल रहा है, ओके। क्या फाइंड आउट करने के लिए, x plus y find out करने के लिए बोल रहा है। X plus Y क्या होगा यही आपको ज्ञात करना है। अब देखिए, और आपको क्वेश्चन में ये भी सब सारी चीज़ें बता दे रखा हुआ है। क्या बताया है कि कौन बी ओ, हाँ वही बताया हुआ है, BAC आपका एक्स और OBC ये वाला वाई, यही आपको बताया हुआ है। लेकिन आपको बताना क्या है, एक्स प्लस वाई क्या है ये बताना है। यदि आप इस त्रिभुज को लेकर चलिएगा तो इस त्रिभुज में यदि आप यहाँ से ये वाला एंगल फाइंड आउट कीजिएगा तो हमने चक्रीय चतुर्भुज सॉरी वृत्त में चैप्टर जो पढ़ाया था तो वृत्त चैप्टर में हमने बताया था कि ये वाला जो है इस तरह वृत्त में इस तरह का त्रिभुज बनेगा और उसके बाद इसमें इसके अंदर भी ये भी एक त्रिभुज बनेगा। तो ये वाला जो एंगल है इस ऊपर वाले एंगल का दो गुना होगा। क्या होगा, इस एंगल का ये वाला दो गुना होगा और यदि ए वाला दिया होगा तो इसका आधा ये ऊपर वाला होता है, तो ये जो है इसके दो गुना हो जाएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, 2x हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 2x हो जाएगा। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। इसके पहले भी हम इस तरह का क्वेश्चन काफ़ी करवा चुके हैं, यदि आप देखे हैं तो आप I hope कि आप अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे यदि ये x है तो ये आपका 2x हो जाएगा, यानी कि इसके दो गुना ये वाला होता है, इस एंगल का दो गुना ये वाला हो गया होता है, ये हो गया, ओके। अब यहाँ पे आप देखिएगा तो ये जो है केंद्र है और केंद्र से ये जो है आपका इस त्रिभुज पे दो गो कोण ऐसे गिरे हुए हैं। तो ये जो है आपका यहाँ से आप देखिएगा तो इस केंद्र से यहाँ तक, यहाँ इस वृत्त की परिधि तक की दूरी को क्या कहते हैं, आर कहते हैं। क्या कहते हैं, आर कहते हैं। और यहाँ से भी आप देखिएगा तो इस केंद्र से यहाँ से वृत्त तक की दूरी को क्या कहेंगे, आर कहेंगे। तो ये भी आर और ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, दोनों आर एक दूसरे के इक्वल हो गए। तो अब जब ये दोनों दूसरे के इक्वल हो गए तो ये त्रिभुज जो बन रहा है ये वाला OBC, ये त्रिभुज क्या बन रहा है, समद्विबाहु त्रिभुज बन रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो है भुजा ये भुजा के बराबर हो गया। अब ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो गए तो इनके आमने सामने की भुजा यानी कि ये संगत कोण जो होंगे ये दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। तो यानी कि ये y है तो ये भी क्या हो जाएगा, y हो जाएगा। अब देखिए बात तो ये हुआ कि हम तीनों कोण को फाइंड आउट कर लिए, ये आपका 2x हो गया, ये वाला y हो गया और ये वाला y हो गया। तो आप यदि इस त्रिभुज में देखिएगा तो त्रिभुज OBC में आपका ये वाला कोण, कोण O, कोण ये B, और प्लस में कोण सी क्या होगा, कोण सी इक्वल टू क्या आ जाएगा 180 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का एंगल जो है, योग जो है आपका 180 डिग्री के बराबर होता है। कोण ओ की बात करें तो कोण ओ आपका 2x दे रखा हुआ है, कोण बी आपका y दे रखा हुआ है, कोण y दे रखा हुआ है, सॉरी y सिर्फ दे रखा हुआ है। उसके बाद कोण सी जो दे रखा हुआ है वो भी y दे रखा हुआ है। यहाँ से आप देखिएगा तो यहाँ से आपका 2x हो गया और प्लस में ये y y क्या हो गया, 2y हो गया, और यहाँ पे इक्वल टू में 180। इस यहाँ से आप कॉमन क्या कीजिएगा, दो कॉमन कीजिएगा तो x plus Y हो गया। अब x plus Y हो गया, ये दो कॉमन हो गया, इक्वल टू में 180 हो गया। ये दो कैंसिल आउट कर देगा इसको कितना बार में, 90 बार में, यानी कि यहाँ से आपका x plus Y कितना आ गया, 90 आ गया। और यही जो है इस प्रश्न में पूछ रहा है, तो 90 जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देख रहे होंगे बी नंबर ऑप्शन में बोल रहा है कि x plus Y जो है 90 के बराबर होगा, इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। एक बार और समझा देते हैं। चलिए, आपको ये फिगर दे रखा हुआ था, इसमें कुछ भी नहीं दे रखा हुआ था, सिर्फ ये वाला एंगल दे रखा हुआ था। तो यहाँ से आप देखिएगा तो इसके दो गुना ये वाला होता है, तो ये 2x हो गया, और ये जब 2x हो गया तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ वृत्त के केंद्र से यहाँ वृत्त की परिधि तक की दूरी जो है r होता है, ये r हो गया, और यहाँ से भी वृत्त के केंद्र से परिधि तक की दूरी r होता है, तो ये भी आपका r हो गया, ये भी r, ये भी r, दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए। जब दोनों त्रिज्या है तो एक दूसरे के इक्वल होंगे। अब ये दोनों भुजा एक दूसरे के इक्वल होंगे तो ये त्रिभुज जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, समद्विबाहु त्रिभुज बन रहा है। अब ये जो समद्विबाहु त्रिभुज बन रहा है तो ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, तो ये एंगल एक्चुअली जो है ये वाला एंगल आपको दे रखा हुआ था y, तो ये y हो गया, तो ये भी y हो गया, अब 2x हो गया, ये y हो गया और ये y हो गया। तीनों कोणों का एंगल का योग जो होता है 180 डिग्री होता है, तो हम लोग 180 डिग्री के बराबर कर दिए। अब देख रहे हैं कि यहाँ पे 2x तो है, 2x y plus y 2y हो गया, यहाँ से कॉमन किया तो 2 कॉमन हो गया, और ये 180 को काट कर 90 के बराबर कर दिया, तो x plus Y यहाँ से 90 आ गया, और यही आपसे पूछ रहा था, इसलिए आपका x plus y equal to 90 degree is the right answer for this question हो जाएगा। Then I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बोलिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आज के इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं कि लास्ट क्वेश्चन जो है हम लोग का क्या है। ओके, तो दोस्तों यदि 30 नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए तो 30 नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो आपका 30 नंबर क्वेश्चन जो है आपका बोल रहा है कि साइन 47 डिग्री बाटा में कॉस 43 डिग्री प्लस में साइन 21 डिग्री बटा में कॉस 69 डिग्री प्लस में कॉस 13 डिग्री बटा में साइन 77 डिग्री इक्वल टू क्या होगा, इसका मान क्या होगा, ये आपको ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। पहले जो लिख बोल रहा है मान ज्ञात करने के लिए उसको हम लोग लिख लेते हैं साइन 47 डिग्री और बटा में आपका क्या दे रखा हुआ है कॉस 43 डिग्री प्लस में आपका इस तरह का क्वेश्चन हमने पहले भी कर चुके हैं, यानी कि 2018 का जो शायद 2018 का ही था, 18 का जो सेशन था उसमें सेम टू सेम यही क्वेश्चन था। आप देख लीजिएगा यहाँ पे कॉस 69 डिग्री और प्लस में आपका कॉस 13 डिग्री और बट्टा में आपका क्या हो गया कॉस साइन कितना दे रखा हुआ है, साइन 77 डिग्री, यही दे रखा हुआ है। चलिए इसी का वैल्यू जो है आपको फाइंड आउट करना है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। हमने जब बताया था इसके पहले 2018 वाला सेशन में तो कैसे बताया था, साइन 47 डिग्री है, इसी तरह रहने देते हैं साइन 47 डिग्री। बटा में आप देखेंगे तो कॉस 43 डिग्री दे रखा हुआ है। कॉस 43 डिग्री को क्या लिख सकते हैं, कॉस इंटू में आप 90 माइनस 47 कीजिएगा तो क्या होगा आपका 43 आएगा। तो यानी कि कॉस 90 माइनस 47 कीजिए या आप सिर्फ 43 लिखिए, बात एक ही हुआ तो हम इस तरह लिख दिए। ओके, अब उसी तरह इसको देखेंगे तो साइन 21 डिग्री और बटा में कॉस 69 डिग्री है, तो कॉस 69 डिग्री को क्या लिखेंगे, इसी तरह हम लोग क्या लिख सकते हैं 90 माइनस 21 डिग्री, 90 में से 21 घट जाएगा तो 69 आएगा, वो बात वही हुआ। अब उसके बाद इसको भी उसी तरह लिख देंगे, कॉस 13 डिग्री है तो कॉस 13 डिग्री बटा में आपका साइन 77 डिग्री है, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग 90 माइनस 13 डिग्री लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस 13, 90 में से 13 घटेगा तो 77 होगा, तो बात तो एक ही हुआ। अब देखिए यहाँ से आप देखेंगे तो साइन 47 डिग्री ऊपर है तो 47 डिग्री हो गया, और बाटा में आप देखेंगे तो कॉस 90 माइनस थीटा हो रहा है, तो कॉस 90 माइनस थीटा चलो क्या होता है, साइन थीटा होता है। एक्चुअली क्या होता है आपका एक फॉर्मूला होता है cos 90 minus theta equal to आपका साइन थीटा होता है। तो उसी तरह यहाँ पे भी देख रहे होंगे तो यहाँ पे कॉस 90 माइनस थीटा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन हो जा रहा है तो साइन हो जाएगा, और साइन होने के बाद थीटा हो रहा है, तो थीटा कौन सा है यहाँ वाला, तो थीटा यहाँ पे 47 हो जाएगा, तो यहाँ पे 47 हो गया। उसी तरह यहाँ पे इसको भी आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे साइन 21 डिग्री है, 21 डिग्री और कॉस 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पे भी साइन थीटा हो जाएगा, और थीटा की जगह पर 21 है तो 21 डिग्री। ओके, प्लस में इसी तरह इसको भी देखेंगे तो कॉस 13 डिग्री और बटा में साइन 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पे साइन 90 माइनस थीटा जो क्या होता है कॉस थीटा होता है, तो यहाँ पे आपका कॉस थीटा हो जाएगा, थीटा का मान 13 है तो 13 डिग्री हो गया। ओके, अब देखिए यहाँ पे आप एक बात तो यहाँ पे समझ गए होंगे कि ये दोनों ये दोनों ये दोनों तीनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। कैंसिल आउट होके बाद क्या देंगे, यहाँ पे कट गया तो क्या हो गया 1 बचा, और यहाँ पे कट गया तो 1 बचा, और यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया तो 1 बचा, तो यहाँ पे जोड़ेंगे तो 1 1 1 3 हो जाएगा, और यही 3 जो है इस प्रश्न का उत्तर होगा। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऑप्शन नंबर डी में ये 3 दे रखा हुआ है, इसलिए option number D is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है और इसके पहले भी हम लोग करा चुके हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना था, इसको जो है 90 माइनस थीटा के रूप में चेंज करना था। उसके बाद जो देख रहे हैं कि दोनों ऊपर नीचा एक दूसरे के इक्वल हो रहा है, और इक्वल हो रहा है तो कैंसिल आउट कर देंगे, बचेगा क्या 1 1 1 1 1 1 यानी कि 3 बचेगा। तो ये 3 जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा और option number D is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये पूरा सेशन अच्छा लगा होगा। ये लास्ट क्वेश्चन था, इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे, नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे, पार्ट 4 लेकर आएंगे, जिसमें हम लोग 30 से 40 तक के क्वेश्चन करेंगे। पार्ट 4 में कौन कहाँ से करेंगे, 30 से 40 तक के क्वेश्चन। ये जो है थे आपका पार्ट 3 था, 21 से 30 तक का क्वेश्चन था। ओके, तो I hope कि आपको ये पूरा सेशन अच्छा लगा होगा, इससे कुछ कंसेप्ट आपको एब्जॉर्ब हुआ होगा, यानी कि आप इससे कुछ कंसेप्ट को मालूम किए होंगे और इससे कुछ आपको बेनिफिट मिला होगा। तो और बेनिफिट मिला होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा। ओके, क्योंकि वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और मेहनत किसी का बेकार नहीं होने दिया जाता है, ये बात आपको अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। ओके, तो कि कोई भी व्यक्ति मेहनत करता है तो उस मेहनत को आपको आगे ले जाने के लिए आपकी ही ज़रूरत पड़ती है, तो उसको मेहनत को कभी भी आपको ये देना चाहिए। ओके, तो इसलिए आप इसमें मेहनत लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और हो सके तो दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, घर पर रहिए और घर पर ही पढ़ाई कीजिए, कोरोना से दूर रहिए, कोरोना से बचने के लिए। ओके, और बड़े बुजुर्गों का ध्यान रखिए। और चलिए मिलते हैं ना अगले वीडियो में। धन्यवाद।